नमस्कार, मैं प्रिया। आज है आठ मई। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। जल्द ही 18 साल से अधिक उम्र वालों को Bihar में लगेगा टीका। Bihar में जल्द ही यह बड़ी संस्थाएं लगाएंगी ऑक्सीजन प्लांट। वैक्सीन रजिस्ट्रेशन के नियमों में आज से हुआ बदलाव। शिक्षा मंत्री ने अगले दो हफ्ते में सभी शिक्षकों के वेतन भुगतान का दिया आश्वासन। ऑक्सीजन को लेकर सरकार की टिप्पणी पर हाईकोर्ट ने पूछे सवाल। अब चले बढ़ते हैं Bihar की पच्चीस बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। BHEL में स्पेशलिस्ट और Super Specialist के पदों पर निकाली गई भर्ती। भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड ने पीटीएमसी Specialist और पीटीएमसी Super Specialist पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। इच्छुक उम्मीदवार भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड की आधिकारिक वेबसाइट पर बताए गए प्रारूप के माध्यम से 15 मई 2021 तक आवेदन कर सकते हैं। जिन पदों के लिए आवेदन जारी किए गए हैं वो कुछ इस प्रकार है। पीटीएमसी Specialist डर्मेटोलॉजी एक पद, पीटीएमसी Specialist मधुमेह रोगी एक पद, पीटीएमसी Specialist गायनेकोलॉजी एवं ऑब्स्टेट्रिक्स एक पद, पीटीएमसी Specialist ऑप्थेमोलॉजी एक पद, पीटीएमसी Specialist ऑर्थोपेडिक्स एक पद, पीटीएमसी Specialist बाल रोग Specialist दो पद, पीटीएमसी Super Specialist ऑन्कोलॉजी दो पद, वहीं पीटीएमसी Super Specialist यूरोलॉजी एक पद पर आवेदन की मांग की गई है। Bihar में जल्द ही यह बड़ी संस्थाएं लगाएंगी ऑक्सीजन प्लांट। Covid-19 के बढ़ते माहौल के बीच Bihar में अब 15 जगह पर एनएचएआई की तरफ से मेडिकल ऑक्सीजन प्लांट लगाने की पहल की गई है, जिसके तहत एलएनटी और टाटा के साथ एनएचएआई मिलकर इस काम को पूरा करने वाली है। इसके तहत ही एक प्लांट की न्यूनतम क्षमता 960 लीटर प्रति मिनट होगी। जिन जगहों पर ऑक्सीजन प्लांट लगाए जाने हैं उनमें patna में मसौढ़ी, rohtas में डेहरी ऑन सोन, vaishali में महुआ, nawada में रजौली, madhubani में जयनगर, पश्चिम चंपारण में नरकटियागंज, samastipur में पटोरी, सिवान में महाराजगंज, इसके साथ ही purnea में बनमनखी, अररिया में फारबिसगंज, saharsa में सिमरी बख्तियारपुर, भागलपुर में कहलगांव, बेगूसराय में बलिया, भोजपुर में जगदीशपुर, बक्सर में डुमराव का नाम शामिल है। बीएड परीक्षा की नई तारीख की हुई घोषणा। Covid-19 के बढ़ते प्रभाव के बीच सभी परीक्षाओं को आगे स्थगित कर दिया गया है। हालांकि बीएड परीक्षा को लेकर के अब तक ऐसी उम्मीद नहीं जताई जा रही थी, लेकिन मामलों में हो रही बढ़ोतरी को देखते हुए अब बीएड की परीक्षा की तारीख को भी आगे बढ़ा दिया गया है, जिसके तहत अब यह परीक्षा 15 जून को आयोजित की जाएगी। इसके साथ ही अभ्यर्थियों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए Bihar के सरकारी और निजी बीएड कॉलेजों में नामांकन के लिए आवेदन फॉर्म की तारीख को बिना विलंब शुल्क के साथ आगे बढ़ा दिया गया है। इसके साथ ही परीक्षा की तारीख भी आगे बढ़ा दी गई है। अब संयुक्त बीएड प्रवेश परीक्षा में बिना विलंब शुल्क के आवेदन की तारीख 25 मई कर दी गई है। विलंब शुल्क के साथ 28 मई तक आवेदन कर सकते हैं। अगले 24 घंटे में Bihar के कई हिस्सों में बारिश और ओले गिरने के आसार। सूबे के पूर्वी भाग में अगले 24 घंटे में मेघ गर्जन के साथ बारिश और ओले गिरने के आसार है। वहीं राज्य के प्रमुख शहरों का तापमान सामान्य से भी नीचे चला गया है। वहीं आने वाले 24 घंटे में भी Bihar का मौसम काफी ज्यादा खुशनुमा रहने की उम्मीद जताई गई है। मौसम वैज्ञानिकों की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार एक प्रति चक्रवात के मध्य प्रदेश के उत्तरी भाग में बने होने और मध्य प्रदेश से Bihar, झारखंड और पश्चिम बंगाल में गंगीय तट से होकर त्रिपुरा गुजरने वाली ट्रफ लाइन के कारण मौसम पर असर पड़ रहा है। पिछले 24 घंटों की बात करें तो सूबे के कई जगहों में हल्की बारिश भी हुई है। वहीं राजधानी patna में मौसम सामान्य बना रहा। पद्मश्री डॉक्टर मोहन मिश्र के गुजर जाने पर मुख्यमंत्री Nitish Kumar समेत कई मंत्रियों ने जताया शोक। Bihar के प्रख्यात चिकित्सक डॉक्टर मोहन मिश्र ने दिल की गति रुकने के कारण बीते दिन दुनिया को अलविदा कह दिया है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने अपने शोक संदेश में कहा कि पद्मश्री डॉक्टर मोहन मिश्रा जी का निधन दुखद है। वे प्रख्यात चिकित्सक थे। कालाजार पर शोध के लिए उन्हें 2014 में पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया था। उनके गुजर जाने से चिकित्सा जगत को अपूर्णीय क्षति हुई है। Bihar सरकार के श्रम संसाधन तथा सूचना प्रौद्योगिकी विभाग के मंत्री जीवेश कुमार जी ने मिथिला के लाल ख्याति प्राप्त चिकित्सक डॉक्टर मोहन मिश्र जी के निधन पर शोक व्यक्त करते हुए कहा कि फिजिशियन डॉक्टर मोहन मिश्र जी के गुजर जाने की सूचना अत्यंत दुखद है। ऑक्सीजन को लेकर सरकार की टिप्पणी पर हाईकोर्ट ने पूछे सवाल। हाल ही में patna हाईकोर्ट ने Bihar में बेहाल हो रही Covid-19 की व्यवस्था को देखते हुए साथ ही लगातार बढ़ रहे ऑक्सीजन की मांग को ध्यान में रखते हुए Bihar सरकार से हल्फनामा दायर करने की मांग की थी। इसी क्रम में राज्य के मुख्य सचिव ने patna हाईकोर्ट में कोरोना महामारी से निपटने के लिए की जा रही कार्रवाई का ब्यौरा हल्फनामा देकर पेश किया। हल्फनामे में कोर्ट को बताया गया कि कोरोना की गंभीरता को देखते हुए राज्यों को तीन सौ मीट्रिक टन ऑक्सीजन की जरूरत है। इस पर चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ ने राज्य सरकार द्वारा पेश किए गए हल्फनामे पर पूछा कि ऑक्सीजन आपूर्ति के लिए टैंकर उपलब्ध है भी या नहीं। शिक्षा मंत्री ने अगले दो हफ्ते में सभी शिक्षकों के वेतन भुगतान का दिया आश्वासन। Bihar के शिक्षकों के लिए खुशखबरी बीते दिन Bihar सरकार ने जारी की है, जिसके बाद ही अब शिक्षा मंत्री ने भी आकर के वेतन जल्द से जल्द जारी करने का बयान जारी किया है, जिसके तहत शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने आश्वस्त किया है कि अगले दो सप्ताह के अंदर सभी शिक्षा कर्मियों के बकाया वेतन का भुगतान हो जाएगा। उन्होंने स्वीकार किया है कि पिछले दो तीन महीने से वेतन भुगतान नहीं होने के कारण शिक्षा कर्मियों की बदहाल स्थिति हो गई थी। इसके साथ ही अल्पसंख्यक विद्यालय एवं मदरसों में भुगतान ईद उल फितर के पहले करने का प्रयास किया जा रहा है। बिहटा स्थित ईएसआईसी अस्पताल की सेना ने संभाली कमान। Covid-19 के बढ़ते माहौल के बीच patna वासियों को बड़ी राहत मिली है, जिसके तहत ईएसआईसी अस्पताल में 500 व्यवस्था के साथ Covid-19 अस्पताल का संचालन शुरू हो गया है। और सबसे खास बात यह है कि इसकी पूरी कमान सेना के पास है। पिछले दिनों पूर्वोत्तर स्थित आर्मी बेस से सेना की दो फील्ड हॉस्पिटल की टीम वायुसेना के विमान से patna पहुंची। इस टीम में Specialist डॉक्टर के साथ मेडिकल टीम भी है। अगले दो से तीन दिनों में बिहटा के ईएसआईसी अस्पताल को 500 Bed का कोरोना डेडिकेटेड अस्पताल बना दिया जाएगा। वहां 100 Bed के आईसीयू की व्यवस्था होगी। जल्द ही 18 साल से अधिक उम्र वालों को Bihar में लगेगा टीका। Covid-19 के बढ़ते प्रभाव के बीच केंद्र सरकार की तरफ से बार बार टीकाकरण की प्रक्रिया को तेजी से पूरा करवाने का आदेश सभी राज्यों को दे दिया गया है। हालांकि Bihar उन्हीं राज्यों में से है जहां पर टीकाकरण की शुरुआत अभी तक नहीं हो पाई है। हालांकि स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी लगातार दवा बनाने वाली कंपनी से संपर्क में है, लेकिन कोई तय तारीख सामने नहीं आ रही है। हालांकि एक संभावना के तौर पर 15 से 20 मई के बीच इसकी शुरुआत होने के आसार है। इस बाबत स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडेय ने कहा कि Bihar सरकार के अधिकारी नियमित रूप से वैक्सीन प्राप्त करने का प्रयास कर रहे हैं। जल्द ही Bihar को पहली खेप मिल जाएगी और उसके बाद टीकाकरण की तिथि निर्धारित हो जाएगी। Bihar में Covid-19 के मिले तेरह हजार से ज्यादा मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में तेरह हजार चार सौ छियासठ मरीजों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद एक्टिव मरीजों की संख्या एक लाख पंद्रह हजार छियासठ पर पहुंच गई है। वहीं प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में दो सौ, अरवल में एक सौ चालीस, औरंगाबाद में दो सौ छत्तीस, बांका में एक सौ बीस, बेगूसराय में चार सौ अट्ठासी, भागलपुर में सात सौ बारह, भोजपुर में एक सौ नब्बे, बक्सर में एक सौ पचास, दरभंगा में एक सौ अठहत्तर, east Champaran में दो सौ सड़सठ, Gaya में पाँच सौ सत्रह, गोपालगंज में दो सौ छियालीस, jamui में दो सौ तिरसठ, jehanabad में एक सौ आठ, kaimur में एक सौ नौ, katihar में दो सौ सोलह, khagaria में एक सौ छियासी, kishanganj में एक सौ तिहत्तर, lakhisarai में उनहत्तर, madhepura में दो सौ उनासी, madhubani में तीन सौ बासठ, munger में छह सौ तीन, muzaffarpur में छह सौ तीस, nalanda में पाँच सौ अड़तालीस, nawada में एक सौ इकतीस, patna में दो हज़ार चार सौ दस, purnea में चार सौ उनसठ, rohtas में एक सौ चालीस, saharsa में दो सौ पचासी, samastipur में तीन सौ अठहत्तर, saran में पाँच सौ नौ, shiekhpura में नब्बे, sheohar में नवासी, sitamarhi में एक सौ साठ, सिवान में चार सौ पच्चीस, supaul में पाँच सौ तेरह, vaishali में पाँच सौ नौ, West Champaran में पाँच सौ सैंतीस मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही इकतालीस ऐसे प्रभावित मिले हैं जिनके सैंपल Bihar के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए हैं, लेकिन वो दूसरे राज्य के रहने वाले हैं। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में तेरह हजार चार सौ नवासी मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं, जिसके बाद ठीक होने वाले मरीजों की संख्या चार लाख उनचास हजार तिरसठ पर पहुंच गई है। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे रामधारी सिंह दिनकर की। रामधारी सिंह दिनकर Hindi के प्रमुख लेखक, कवि और निबंधकार थे। वो आधुनिक युग के श्रेष्ठ वीर रस के कवि के रूप में स्थापित है। रामधारी सिंह दिनकर का जन्म तेईस सितंबर उन्नीस सौ आठ को Bihar के बेगूसराय जिले में हुआ था। वहीं रामधारी सिंह दिनकर ने चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ चौहत्तर को दुनिया को अलविदा कह दिया था। रामधारी सिंह दिनकर को उनके उल्लेखनीय काम के लिए उन्नीस सौ उनसठ में साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा जा चुका है। वहीं उसी साल उन्हें पद्म भूषण से भी नवाजा गया है। उन्नीस सौ बहत्तर में उन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार देकर सम्मानित किया गया था। इसके साथ ही रामधारी सिंह दिनकर स्वतंत्रता पूर्व एक कवि के रूप में स्थापित हुए और स्वतंत्रता के बाद राष्ट्रकवि के नाम से जाने गए। अब लॉकडाउन का पालन करवा रहे पुलिसकर्मियों के साथ बदसलूकी करने वालों को होगी सजा। Bihar में आम इंसान के साथ साथ पुलिसकर्मी भी कोरोना की जद में आ रहे हैं। इसके बावजूद पुलिसकर्मी फ्रंटलाइन वर्कर के रूप में सभी आम नागरिकों से नियमों का पालन करवाने में लगातार लगे हुए हैं। लेकिन इसी बीच कई ऐसे मामले सामने आए हैं जहां पर लोग पुलिस वालों से नियमों में कड़ाई करने के कारण घिरते दिखाई दे रहे हैं। हालांकि अब इसको लेकर पुलिस मुख्यालय के एडीजी जितेंद्र कुमार ने कहा है कि ऐसे लोगों की हर एक्टिविटी को नोट किया जा रहा है। अपना उल्लू सीधा करने को लेकर भीड़ में कुछ असामाजिक तत्वों द्वारा पुलिस पर हमला करना कहीं से भी ठीक नहीं है। वीडियो वायरल या सीसीटीवी के माध्यम से घटना को अंजाम देने वाले असामाजिक तत्वों की पहचान कर उन पर ट्रायल चलाकर उन्हें सजा दिलाई।
जाएगी। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने निजी अस्पतालों की मनमानी पर नकेल कसने के दिए संकेत। निजी अस्पताल संचालकों की मनमानी पर लगाम लगाने के लिए सरकार ने बड़ा फैसला लिया है, जिसके तहत सरकार ने सूबे के सभी निजी अस्पतालों में कोरोना मरीजों के इलाज का रेट फिक्स कर दिया है, जिसके तहत एनएबीएच मान्यता प्राप्त अस्पताल में दस हजार, सामान्य रूप से बीमार मरीजों के लिए थोड़े ज्यादा गंभीर मरीजों के लिए पंद्रह हजार और सबसे ज्यादा गंभीर मरीजों के लिए अट्ठारह हजार रुपए तय किए गए हैं, जिसमें पीपीई के दाम भी शामिल किए गए हैं। इसके साथ ही नॉन एनएबीएच मान्यता प्राप्त अस्पतालों में सामान्य मरीजों को आठ हजार, सामान्य से थोड़े ज्यादा गंभीर मरीजों को तेरह हजार और सबसे ज्यादा गंभीर मरीजों को पंद्रह हजार चुकाने होंगे, जिसमें पीपीई के दाम को भी जोड़ा गया है। मंत्री श्रवण कुमार ने किसी भी हाल में मनरेगा श्रमिकों को मजदूरी देने की कही बात। Bihar वर्तमान समय में कोविड 19 के एक और दंश को झेल रहा है, जिसके कारण एक बड़ी आबादी में लोग एक बार फिर से Bihar वापस लौटे हैं। हालांकि मनरेगा के तहत इन लोगों को रोजगार मुहैया करवाने की सरकार अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती नजर आ रही है। इन सबको लेकर मंत्री श्रवण कुमार ने भी मनरेगा के तहत काम कर रहे श्रमिकों को आश्वासन दिया है कि चाहे जो भी हो जाए उनके वेतन का भुगतान समय पर किया जाएगा। इस बाबत उन्होंने अपना बयान जारी करते हुए कहा कि अब अगर केंद्र से इस मद में समय पर राशि नहीं आती है तो राज्य सरकार तत्काल अपने खजाने से खर्च करेगी। केंद्र से आने के बाद राज्य सरकार अपना धन वापस ले लेगी। कोविड 19 से संबंधित अपनी समस्या के समाधान के लिए हेल्पलाइन नंबर को किया गया जारी। कोविड 19 को ध्यान में रखते हुए हाल ही में Bihar सरकार की तरफ से लॉकडाउन की घोषणा की गई थी। इस बीच स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने हाल ही में लोगों को मदद मुहैया करवाने के लिए एक हेल्पलाइन नंबर अपने ट्विटर से जारी कर दिया है। इस पर लोग चौबीस घंटे में कभी भी कॉल करके सहायता, सलाह या मदद मांग सकते हैं। इसको लेकर स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि मिलकर संघ कोरोना से जीतेंगे जंग। कोविड नाइन्टीन के संबंध में शिकायत, सुझाव एवं परामर्श हेतु डायल करें एक शून्य सात शून्य। इसके तहत अब आप चौबीस घंटे पर इस नंबर पर कॉल करके कोई भी जानकारी, सुझाव या शिकायत कर सकते हैं। Bihar के नगर निकायों में बनने वाले कार्यालय भवन के लिए जमीन की तलाश शुरू। Bihar के कुल मिलाकर के एक सौ सत्रह नगर निकायों में जल्द ही एक जैसे कार्यालय भवन को बनाने की तैयारी हो रही है। इसको लेकर Bihar सरकार की तरफ से जमीन की तलाशी भी शुरू हो गई है। बनाए जा रहे भवन में अध्यक्ष, उपाध्यक्ष से लेकर कार्यपालक पदाधिकारी का चेंबर होगा। इसके अलावा जन सुविधा केंद्र के काउंटर से लेकर निकाय कार्यालय के अन्य आवश्यक जगह उपलब्ध होंगे। हालांकि कोविड नाइन्टीन के कारण चेयरमैन, डिप्टी चेयरमैन, मेयर और उप मेयर आदि के चुनाव कराए जाने संभव नहीं है। वैक्सीन रजिस्ट्रेशन के नियमों में आज से हुआ बदलाव। अठारह साल से ज्यादा उम्र के युवाओं को जल्द ही वैक्सीन देने की तैयारी हो रही है। हालांकि इन सबके बीच रजिस्ट्रेशन के नियमों में बदलाव कर दिया गया है, जिसके तहत ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए आपको चार अंकों का सिक्योरिटी कोड पहले देना होगा। इसको लेकर स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से आदेश जारी कर दिया गया है। साथ ही कोविन पोर्टल पर इस नए फीचर को भी जोड़ दिया गया है। आपको बता दें, ऐसी खबरें आ रही थी कि रजिस्ट्रेशन करवाने वाले व्यक्ति अगर टीका नहीं भी लेते हैं तो भी उसके मोबाइल पर टीके का एसएमएस भेज दिया जाता है। हालांकि इन्हीं सब परेशानियों को दूर करने के लिए इस नए नियम को जोड़ा गया है, जिसके बाद अब बिना चार अंकों के कोड दिए आपका टीकाकरण नहीं हो पाएगा। इसके साथ ही जिन लोगों ने अपना रजिस्ट्रेशन करवा लिया है वो कोविन पोर्टल की तरफ से भेजे गए एसएमएस को अपने पास प्रमाण के तौर पर रख सकते हैं।
भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से महत्वपूर्ण मानी जाती है। महात्मा गांधी ने 21 ब्रिटिश शासन के खिलाफ 21 दिन का फास्ट 1933 में रखा। केंद्र सरकार ने चंद्रनगर को उन्नीस सौ चौवन में पश्चिम बंगाल राज्य में शामिल किया। रविंद्र भारती विश्वविद्यालय की उन्नीस सौ बासठ में स्थापना आज ही के दिन हुई। भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी का उन्नीस सौ तिरसठ में शताब्दी समारोह मनाया गया। भारतीय मूल के उनहत्तर वर्षीय लॉर्ड स्वराजपाल दो हजार में ब्रिटेन के चौथे सबसे बड़े विश्वविद्यालय ब्रिटिश यूनिवर्सिटी के कुलपति नियुक्त आज ही के दिन हुए। प्रसिद्ध इतिहासकार तपन रॉय चौधरी का जन्म उन्नीस सौ छब्बीस में आज ही के दिन हुआ। भारत की प्रसिद्ध ठुमरी गायिका गिरिजा देवी का जन्म उन्नीस सौ उनतीस में आज ही के दिन हुआ। भारत के प्रसिद्ध इतिहासकार देवी प्रसाद चट्टोपाध्याय ने दुनिया को अलविदा उन्नीस सौ तिरानवे में आज ही के दिन कहा। संभावित बाढ़ को देखते हुए मुख्यमंत्री ने बुलाई हाई लेवल मीटिंग। कोविड 19 के माहौल के बीच बाढ़ की संभावनाओं को देखते हुए मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने बीते दिन हाई लेवल मीटिंग बुलाई थी, जिसमें उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से समीक्षा बैठक की। बैठक के दौरान मुख्य बिंदुओं पर चर्चा की गई, जिसके तहत हर साल की तरह इस बार भी बाढ़ और सुखाड़ की संभावनाओं को देखते हुए तैयारी रखने का आदेश जारी किया गया है। बाढ़ से सुरक्षा हेतु बचे हुए सभी कटाव निरोधक कार्य और बाढ़ सुरक्षात्मक कार्य को पूरा करने का निर्देश दिया गया है। बाढ़ की स्थिति में तटबंध की निगरानी हेतु विशेष सतर्कता बरतने और इसके लिए गश्ती कार्य नियमित रूप से करने का आदेश दिया गया है। सभी विधायकों और विधान पार्षदों से उनके क्षेत्र के संबंध में भी जल्द से जल्द सुझाव लेने और उस पर अमल करने का निर्देश दिया गया है। इसके साथ ही पथ निर्माण विभाग एवं ग्रामीण कार्य विभाग बाढ़ के दौरान क्षतिग्रस्त होने वाली सड़कों की मरम्मत की तैयारी रखने का निर्देश दिया गया है। इसके साथ ही ग्रामीण सड़क जो पहले से क्षतिग्रस्त है उनका भी मरम्मत का कार्य जल्द पूरा किया जाए। बाढ़ की संभावना को देखते हुए बाढ़ राहत केंद्र के लिए जगह को चिन्हित कर पहले से तैयारी रखने का निर्देश दिया गया है। इसके साथ ही आखिर में तीस मई तक पशु चारा और आपूर्तिकर्ता को लेकर निर्णय लेने का निर्देश, बाढ़ राहत सामग्री की भी तैयारी कर लेने का मुख्यमंत्री ने निर्देश दिया है। महावीर आरोग्य संस्थान में बने कोविड 19 अस्पताल में अमेरिका के डॉक्टर भी देंगे परामर्श। महावीर मंदिर न्यास द्वारा संचालित महावीर आरोग्य संस्थान में 40 बेड के कोविड 19 अस्पताल की शुरुआत बीते दिन से की जा चुकी है। इसको लेकर महावीर मंदिर न्यास के सचिव आचार्य किशोर कुणाल ने संस्थान पहुंचकर कोविड 19 अस्पताल की सेवाएं शुरू करने का शुभारंभ किया। इस दौरान ही उन्होंने जानकारी देते हुए बताया कि तैयार किए गए इस अस्पताल में नियुक्त चिकित्सकों के अलावा अमेरिका में कोविड नाइन्टीन अस्पताल चला रहे बिहारी मूल के विशेषज्ञ डॉक्टर ने भी समय समय पर महावीर आरोग्य संस्थान में भर्ती कोरोना मरीजों को समुचित परामर्श देने का आश्वासन दिया है। आचार्य किशोर कृणाल ने महावीर मंदिर न्यास की तरफ से महावीर आरोग्य संस्थान को कोविड 19 की सेवा के लिए 10 लाख रुपए अनुदान देने की घोषणा भी की है। डीडी Bihar पर कक्षा 9 से 12वीं तक के छात्र करेंगे पढ़ाई। कोविड 19 के माहौल में एक तरफ जहां स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां Bihar को घेरे हुए हैं, वहीं दूसरी तरफ छात्रों की पढ़ाई भी काफी ज्यादा बाधित हो रही है। हालांकि पिछले साल से सीख लेते हुए इस बार शिक्षा विभाग की तरफ से डीडी Bihar के जरिए बच्चों को पढ़ाई करने की तैयारी अभी से शुरू कर दी गई है। Bihar शिक्षा परियोजना के निदेशक संजय कुमार सिंह ने जानकारी देते हुए डीडी Bihar पर 10 मई से कक्षा 9 से 10वीं तक की पढ़ाई सुबह 10 बजे से 11 बजे तक और कक्षा 11वीं से 12वीं तक की पढ़ाई सुबह 11 से 12 बजे के बीच में होगी। डीडी Bihar पर बच्चों की यह क्लास स्कूल खुलने तक जारी रहेगी। Bihar शिक्षा परियोजना में सभी हाई स्कूल विद्यार्थियों ने इस कक्षा में भाग लेने की अपील की गई है।
सुशांत सिंह राजपूत की फोटो बंगाली स्कूल की किताबों में हुए शामिल। दिवंगत अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की फोटो बंगाली स्कूल के टेक्स्ट बुक में शामिल कर दी गई है। यह फोटो सुशांत की सीरियल पवित्र रिश्ता से ली गई है। इसमें उनकी पत्नी का रोल कर चुकी अंकिता लोखंडे और उनके बेटे का रोल करने वाले चाइल्ड आर्टिस्ट भी दिखाई दे रहे हैं। फोटो का इस्तेमाल बच्चों को फैमिली वाली बात को बताने के लिए किया गया है, जिसमें सुशांत के जिसमें सुशांत को एक पिता के रूप में चित्रित किया गया है। सुशांत की दोस्त स्मिता पारेख ने इस पेज की फोटो को सोशल मीडिया पर शेयर किया है और लिखा है कि एक बार प्राइमरी बंगाल बुक ने फैमिली फादर फिगर समझाने के लिए हमारे प्यारे सुशांत की फोटो पब्लिश की है। मुझे गर्व है। इससे साफ होता है कि हमारा एजुकेशन बोर्ड भी उन्हें सबसे अच्छा मानता है। आईपीएल बंद होने के बाद चेतक के साथ वक्त बिताते दिखे महेंद्र सिंह धोनी। आईपीएल की कई टीमों की कोविड 19 की चपेट में आने के बाद महेंद्र सिंह धोनी रांची वापस लौट चुके हैं, जिसके बाद धोनी अपना खाली समय चेतक के साथ बिताते नजर आए। उनके घोड़े चेतक को के फार्म हाउस से सिमलिया लाया जा चुका है। धोनी की पत्नी साक्षी ने चेतक का स्वागत करते हुए इंस्टाग्राम पर उसकी तस्वीर भी पोस्ट की है। पोस्ट करते हुए साक्षी धोनी ने घर पर रहने वाले पेट्स के साथ चेतक के घुल मिल जाने और अच्छे व्यवहार के लिए चेतक का शुक्रिया अदा किया। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि धोनी हॉर्स राइडिंग रिंग का निर्माण करा रहे हैं। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव सात मई को 22 कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम चौवालीस हजार दो सौ अस्सी रुपए था। वहीं चौबीस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम पैंतालीस हजार दो सौ अस्सी रुपए था। वहीं चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो उनहत्तर हजार सात सौ रुपए था। इसके साथ ही राजधानी patna में पेट्रोल की कीमत बानवे दशमलव पांच तीन रुपए प्रति लीटर, वहीं डीजल पचासी दशमलव तीन पांच रुपए प्रति लीटर था। फेसबुक ने भारत सरकार के साथ की साझेदारी। कोविड 19 के इस माहौल में भारत को पड़ोसी देश से काफी ज्यादा मदद मिली है। इसी क्रम में अब फेसबुक ने भी भारत सरकार के साथ साझेदारी की है, जिसके तहत सत्रह भाषा में वैक्सीन संबंधी जानकारी देने पर सहमति बनी है। मिली जानकारी के अनुसार फेसबुक अपने ऐप में एक ऐसा फीचर जोड़ेगा जिसकी मदद से लोगों को वैक्सीन संबंधी सभी जानकारी इसमें मिल सकेगी। इस नए फीचर में सत्रह भाषाएं होंगी। ये फीचर वैक्सीनेशन सेंटर ढूंढने में मदद करेगा और इसके जरिए छियालीस साल से ज्यादा उम्र के लोग वॉक इन विकल्प देखकर वैक्सीन लगवाने जा सकते हैं। आता है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है रविंद्र पासवान, सरोज कुमार, सुमन भोला शर्मा, पंकज कुमार, अमरदीप अंबेडकर, दिलीप कुमार, गौतम कुमार, पंकज कुमार, अमन टैगोर, सुरेश शाह, पुरुषोत्तम कुमार, पंकज कुमार, पिंटू बैठा, नरेश कुमार, विकास कुमार, विजय कुमार, बाबू शेर सिंह, नवनीत कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार डीडी Bihar पर कक्षा नौवीं से बारहवीं तक की पढ़ाई करवाने का फैसला Bihar बोर्ड के छात्रों के सिलेबस को कंप्लीट करने में कारगर साबित होगा या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना।